तो और मेरे भाईयों कैसे हो सभी, उमीद करता हूँ कि सारे बढ़िया होंगे, तो इस वाली वीडियो पे हम बात करेंगे स्कॉर्ड के बारे में, स्कॉर्ड के कुछ कॉंकरर टिप्स आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाला हूँ, साथे साथ आप सभी को मैं ये भी बता ले सकते हो स्कॉर्ड में, और एक और बात मैं पहले ही बता देना चाहता हूँ कि जनको लगता है कि भाई, दो या तीन दिन के अंदर कॉंकरर करना इंपॉसिबल वाली बात है, तो वो इस वाली वीडियो को छोड़ कर जा सकते हैं, आप लोगों का मैं टाइम वेस्ट नह और सब्सक्राइब कर लेना भाई, चैनल को तो वीडियो को शुरू कर लेते हैं, तो सबसे पहले मेरा सवाल सभी से ये है कि आप कौन से वाली रैंक से शुरू करने वाले हो, आपने रैंक पुछ तो करना है, लेकिन कौन से रैंक से आप शुरू कर रहे हो, तो सबसे पहल पल देता हूँ मालो एक बंदा प्लैटिनम से रेंग पुश करना शुरू करता है सिजन 19 में और एक तरफ कोई बंदा है जो गोल्ड से शुरू करता है तो गोल्ड वाला जब को प्लैटिनम पहुंचेगा तब को प्लैटिनम वाला क्राउन पहुंच जाएगा क्योंकि स्कॉ पढ़ेगा मैं हमेशा आपको बोलते रहता हूं कि टेमिट आपके पास होने चाहिए होने चाहिए उसका रिजन यही है कि भाई अगर आपके पास टेमिट होंगे न तो आपका conqueror काफी easy हो जाता है भाई अगर आप random के साथ खेलोगे या फिर किसी भी बंदे को ले लोगे कि आज आ भाई rank push करते हैं साथ में तो भाई नहीं हो पाएगा main चीज होती है भाई coordination और coordination random के साथ तो बैठता नहीं है और ना ही किसी ऐसे बंदे के साथ बैठता है जो बस अभी अभी मिला हो तो ऐसे teammate रखने के कोशिश करो जो अच्छा खेलते हो अच्छा खेलना ही सब कुछ नहीं होता है main चीज होती है coordination जो आपकी बात सुने ठीक है आपके साथ खेले तो ऐसे बंदे होने चाहिए और मुझे पता है कि आप मैंसे काफी बंदे ऐसे होंगे जो squad में rank push करने वाले हैं लेकिन उनके पास teammate नहीं है तो भाई देखो आपको मैं simple बोलना चाहता हूँ कि अगर आपके पास एक बंदा है तो आप duo पर चले जाओ अगर कोई नहीं है तो आप solo पर चले जाओ कोई जरुवत नहीं है आपको squad में ही rank push करना है तो squad में आपको पता है कि भाई बहुत जादा competition है मैं बार बार बोलता रहूँगा बहुत मुश्किल आएंगी भाई सची बता रहा हूँ अगर आप random के साथ खेलोगे या solo squad खेलोगे और अगर आपको teammate चाहिए ही चाहिए तो आप इसी वीडियो के नीचे comment कर सकते हो कि भाई मुझे teammate की जरुवत है ऐसे करके तो जिसको जरुवत होगी वो आपका reply कर देगा और आप बाचित कर लेना और साथ में खेल लेना भाई साथ में rank push कर लेना लेकिन वापस से मैं बता रहा हूँ कि मतलब coordination होना जरूरी है tip number 3 है drop location और ये बहुत ज़धा important है भाई इससे आपका depend करता है कि आपका minus होगा या फिर आप plus में जाओगे तो ये सोच लो कितना ज़धा important point है तो जब आप drop location अपना decide करते हो तो चारों बंदे मिलकर decide करना कभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि confusion रहे आपके मन में कि यहाँ पर जाना चाहिए या फिर यहाँ पर जाना चाहिए और मेरे हिसाब से आप अपनी कोई कोई ऐसी location बना लो जहाँ पर आप हमेशा जाओ वहाँ के बारे में आपको हर चीज़ पता रहेगी और ऐसा मत कर देना कि कभी कहीं और जा रहे हो कभी कहीं और जा रहे हो इस चक्कर में माइनस भी हो जाती है क्योंकि किसी को पता नहीं होता कि कि भाई कहां पर कितने बंदे आ जाए कौन कहां पर होगा तो इसलिए मैं बता रहा हूं कि अपनी कोई ऐसी location बना लो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा टिप नंबर फूर अपना अपना रोल सभी को पता होना चाहिए कौन बंदा sniper है कौन बंदा assaulter है और कौन बंदा किस में अच्छा है तो तब जाकर आपका coordination अच्छा बैठेगा और आपको help मिलेगी और loot में आप smoke ले लो granite ले लो ये बहुत ज़दा important रहते हैं MO ही MO मत भर देना काफी बंदे मैंने ऐसे देखे हैं कि MO ही MO उठाते रहते हैं बस तो smoke, granite, molotov ये सब उठाओगे तो आपको काफी फायदा मिलेगा tip number 5 है map तो map को भी change करते रहो कभी आप wrangle खेलते हो तो कभी मेरा मार भी खेलो ये दो map ही आपको मैं बोलूँगा खेलने के लिए इसके अलावा तो जो भी map है वो भी अच्छे हैं लेकिन मैं आपको बोलूँगा नहीं उनको खेलने के लिए क्योंकि वहाँ से आपका survival point काफी कम मिलता है ठीक है तो बाकी आपकी चोईस है कि आपको कौन सा map खेलना है किस map को आप अच्छे से खेल पाते हो ठीक है वो आपके उपर है फिर लेकिन मेरे हिसाब से आप रेंगल और मेरा मार ये दो map है जिनको आपको खेलना चाहिए टिप नमबर 6 आपका सभी का goal होना चाहिए कि हमें top 10 में जाना है ठीक है top 10, top 5, top 3, chicken यहाँ पर जाने के लिए आपको खिलना है ऐसे नहीं कि भाई बस हमें तो rank push करना है plus में जाना है बस हो गया भाई plus ही सब कुछ नहीं होता है ठीक है आपको plus लग भी जाए तो भाई उसका कोई फायदा नहीं है आपको अच्छे से खिलना है survival point, kill point जो जो भी ratings होती है आपको अगर नहीं पता तो जाकर आप मेरी पुराने वाली वीडियो देख सकते हो जहाँ पर मैंने आप सभी को बताया है कि आपको कौन-कौन सी rating लेनी होती है तो आपका जाधा plus मिलता है ठीक है तो वो वाली वीडियो देख लेना मैं बस आपको short में बता रहा हूँ बस top 10, top 5 यहाँ पर जाने के लिए खेलो और एक चीज़ इसको ध्यान से सुनना top 10 वो नहीं होता है जैसे आप 40 alive बंदों में मर गए आपके team पूरी खतम हो गई तो वहाँ पर आपके पास आएगा लिखकर कि आप top 10 में आ गए हो hashtag 10 वहाँ पर लिखकर आ जाएगा लेकिन वो top 10 नहीं होता है मेरे भाई top 10 का मतलब होता है top 10 alive वो real top 10 होता है ठीक है तो आप top 10 alive बंदों में आने की कोशिश करो वैसे तो आप चिकन के लिए खेलो लेकिन कोशिश करो कि अगर आप मरते भी हो आपके team खतम हो भी जाती है तो top 10 alive बंदों के अंदर आने के बाद आप मरो ठीक है वैसे मरना नहीं है चिकन के लिए खेलो tip number 7 ये है आपका device अब देखो काफी बंदे बोलते हैं कि हमारे पास 2GV RAM है हम GFX लगा कर खेलते हैं क्या हमारा conqueror हो सकता है अब देखो मैं reality बताओना तो बहुत tough है भाई क्योंकि squad में वापस से बोरों competition बहुत जाद है last के circle में आप solo खेलो, duo खेलो या फिर squad में rank push करो last के circle में बहुत जादा बंदे बचे होते हैं भाई ठीक है तो वहाँ पर आपका phone पूरा का पूरा चिपक जाएगा आपको बहुत जादा दिक्कते आएंगी आप मतलब गंदे वाला मरोगे तो आपका दिमाग खराब होगा demotivate हो जाओगे छोड़ दोगे भाई खुदी rank push करना तो उससे बढ़िया है कि आप normal जैसे matches खेलते हो वही खेलो क्योंकि rank push पे आपको मतलब competition के साथ साथ चलना होता है ठीक है ऐसा नहीं है कि मतलब बंदे आपसे 400 point आगे चले गए 1000 point आगे निकल गए तो फिर आपका conqueror हो नहीं पाएगा फिर वो आपके लिए एक सपना ही रह जाएगा इसलिए भाई competition के साथ चलना होता है तो device आपका अगर साथ नहीं देता तो फिर आपका हो नहीं पाएगा last के circle में आपको बहुत जादा दिक्कते आएंगी शुरू में तो आप safe चले जाओगे कहीं पर loot करोगे थोड़ा बहुत कहीं पर camping कर लोगे कहीं पर कैसे भी करके खुद को safe रख लोगे लेकिन last के circle में तो आपको अंदर आना पड़ेगा circle के अंदर और वहाँ पर अंदे बहुत जादा बचे होंगे कहीं पर भी हो सकते हैं और आपका phone वहाँ पर पूरा का पूरा चिपक जाएगा आपका साथ नहीं देगा और आप वैसे ही मर जाओगे आपका बस time waste होगा कि आपने पूरा का पूरा game survive किया और last में आप बस दान कर देया खुद को अपना किल दान कर देया किसी anime को तो फिर वो बात नहीं बनती ऐसे करके आपका rank push नहीं हो पाता भाई तो वैसे वीडियो काफी लंबी हो रही है और हो भी चुकी है साथ में आपको ये भी बताना है अभी कि आपको 2 या 3 दिन के अंदर कैसे conqueror मिलेगा तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी तो उसके लिए भाई टिप को यहीं पर खतम करते हैं बताने के लिए तो बहुत कुछ है लेकिन वीडियो काफी लंबी हो जाएगी तो वो बताने से पहले आप लोगों से बस मेरी यही रिक्वेस्ट है कि भाई अगर आपको लगता है कि भाई यह possible नहीं है तो आप इस वीडियो को छोड़ कर जा सकते हो पहले ही बता रहा हूँ अगर आपको जानना है तो आप इस वीडियो को पुरा देखो तो इसको समझाने के लिए आपको मैं यह समझा देता हूँ पहले कि आपको Conqueror कब मिलता है और कैसे मिलता है तो आपको जब Conqueror चाहीए तो उसके लिए आपको Top 500 में जाना होता है जोंकि काफी बंदों को पता होगा लेकिन काफी बंदे इसको गलत तरीके से ले लेते हैं और पूछते हैं कि अगर हम कराउन पे चले गए और वहीं पर हमारा टॉप 500 लग गया तो क्या हमें कौन कररन मिलेगा तो नहीं मिलेगा भाई आपको टॉप 500 जाना है एस करने के बाद एस तो आपको करना ही करना पड़ेगा तो ये चीज़ आप समझ लो पहले आप एस करो उसके बाद आपको टॉप 500 में जाना है तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी अब बात करते हैं कि दो या तीन दिन के अंदर आपको कैसे मिलेगा तो जब आपका सिज़न शुरू होगा तो हो सके तो हो सके तो पहले दिन से पहले गंटे से ही लग जाना टाइम वेस्ट बिलकुल भी मत करना और रैंक पुछ तो आपको वैसे ही करना पड़ेगा जैसे करना होता है जल्दे से जल्दी कोशिश करो और आपका गोल होना चाहिए मुझे दो या तीन दिन के अंदर कैसे भी करके एस करना है मानताओं कि मुश्किल है लेकिन impossible नहीं है क्योंकि करने वाले बंदे कर रहे हैं आप चाहे तो देख लेना अभी आपका सिजन शुरू होगा और दो या तीन दिन के बाद देख लेना भाई आपको सिधा कौन करर वाले बंदे देखेंगे एस पर ही उनको सिधा एस पर ही कौन करर मिल जाएगा और वो कैसे कर रहे हैं वो कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते तो आप दो या तीन दिन के अंदर Ace करो आपका वहीं पर Conqueror हो जाएगा क्यूंकि वहीं पर Top 500 की List होती है उस टाइम और अगर आप लेट हो जाते हो Ace नहीं पहुँच पाते 2 या 3 दिन में देखो Top 500 की List उपर चले जाती है धिरे धिरे करके तो अगर आप हफते में भी करोगे ना तो Top 500 की List और अगर आप बहुँच जाते हो तो समझ जाओ कि Top 500 की List उतना ही उपर चले जाएगी तो आपको बहुँच जादा स्टार लगाने पड़ेंगे तो आप लोगों ने देखा होगा काफी बंदे पूरा सिजन खेलते रहते हैं और उन्होंने बहुत जादा स्टार लगाए होते हैं उसके बावज़ोद भी उन्हें Conqueror नहीं मिलता तो वही रिजन होता है भाई और जब भी आप रेंक पुश कर रहे हो तो जो Top 100 पे बंदा बैठा है ना उसके Point देखते रहो कोशिश करो कि Top 100 तक आपको पहुँचना है Top 500 के लिए कभी मत खेलो Top 100 के लिए खेलो ठीक है तभी आपका Top 500 हो पाएगा Number 1 वाले बंदे को कभी मत देखो क्यूंकि वो बंदा बहुत उपर होता है कई बार Hacker भी होते हैं वो तो उनका Point काफी उपर होता है तो उनके Point देखो गया तो आप Demotivate हो जाओगी वो Hacker भी होते हैं कुछ Legit Player भी होते हैं तो Top 1 वाले बंदे को कभी मत देखो Top 100 वाले बंदे को देखो उसके Point जितने है उतने करने की कोशिश करो उसके पास आने की कोशिश करो या फिर उसको Cross करने की सोचो तभी आपका Hope आएगा Top 500 तभी आपका Top 500 लगेगा तभी आपका Conqueror होगा ठीक है ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी कि आपको 2 या 3 देन के अंदर कैसे Conqueror मिलेगा और भाई मैं बिल्कुल भी मजाक नहीं कर रहा ये पॉसिबल है और बंदे ऐसे ही जल्दी से जल्दी Conqueror करते हैं अब बात उस पर Depend करती है कि आप पहुँच पाते हो या फिर नहीं पहुँच पाते लेकन Demotivate मत होना अगर आपका 2 या 3 दिन के अंदर नहीं भी हो पाता तो आप कोशिश करो कि आप हफते में करो हफते में नहीं हो पाता तो कोशिश करो कि आप 10 दिन में करो 10 दिन में नहीं हो पाता तो कोशिश करो कि 14 दिन में करो ऐसे करकर कि आपका हो ही जाएगा जिसको लगता है कि भाई ये पॉसिबल नहीं है तो जा करना भाई जब आपका सिजन शुरू होगा तो उसके दो या तिन दिन के बाद लिडर बोर्ड को चेक करना भाई आपको खुद पता लग जाएगा उमीद करता हूँ कि आपको सारी बाते समझ में आ गई होगी और आप रंग पुष करोगे अच्छे से और आपका कौन करर हो जाएगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और अगर आप लोग चाहते हो कि मैं इसका पार्ट टू बनाओ तो वो कॉमेंट करके बता सकते हो बाकी इस वीडियो पे इतना ही था अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना और बाकी सब्सक्राइब कर लेना भाई चैनल को तो मिलते है भाई लोग ऐसी ही एक और वीडियो पे